हेलो एवरीवन, नॉर्थ अमेरिका के पॉलिटिकल मैपिंग में आप लोगों का स्वागत है। हम लोगों ने अभी तक साउथ अमेरिका के पॉलिटिकल और फिजिकल मैपिंग को कंप्लीट कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग नॉर्थ अमेरिका के पॉलिटिकल मैपिंग को देखने वाले हैं। देखिए, यदि हम लोग नॉर्थ अमेरिका को पूरे विश्व से अलग करना चाहते हैं तो कुछ पॉइंट्स हैं जहाँ से हम लोग इस नॉर्थ अमेरिका को पूरे विश्व से अलग कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉइंट आपको इस पॉइंट पे मिलेगा। यह हमारा, ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है ये पूरा नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। और ऊपर देखिए आपको एशिया का रसिया देखने को मिलेगा और इसके बीच आपको एक स्ट्रेट देखने को मिलेगा, नाम है बेरिंग स्ट्रेट। तो हमने पहला पढ़ा बेरिंग स्ट्रेट, जो कि एशिया और नॉर्थ अमेरिका को अलग कर रही है, क्योंकि हमने पहले भी देखा था कि स्ट्रेट का क्या काम है, ये दो लैंड मास को अलग करती है, दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है। तो पहला क्वेश्चन हमारा यही हुआ कि एशिया और आप इधर देख लीजिए तो नॉर्थ अमेरिका को अलग कर रही है। आपको अगर कंट्री पूछा जाए तो आप कह सकते हैं कि इधर तो आपका रसिया हो गया और इधर आप देख सकते हैं ये यूएसए का पोर्शन है, नाम है अलास्का। हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं अभी कुछ देर में, लेकिन आप अभी के लिए जान सकते हैं कि रसिया एंड अलास्का को अलग कर रही है। Second question, Russia and USA को अलग कर रही है। थर्ड वन कि आपका एशिया एंड नॉर्थ अमेरिका को अलग कर रही है। एंड फोर्थ वन कि किसको किसको जोड़ रही है ये बेरिंग स्ट्रेट। तो आपको यहाँ पे दिखेगा बेरिंग सी। फर्स्ट एंट्री क्या मैंने आपको बताया बेरिंग सी, और ऊपर आपको बियोफोर्ट सी दिखने को मिलेगा, ठीक है। हम लोग अपने सी के लेक्चर में, इसके बाद का जो आपका नॉर्थ अमेरिका का लेक्चर होगा वो सी के होगा। तो सी में हम लोग इसके जितने सी है, चाहे बियोफोर्ट सी से लेके आप total sea, Labrador sea, Hudson sea, सबको हम लोग देखने वाले हैं। लेकिन अभी के लिए आप समझ सकते हैं कि बेरिंग सी और बियोफोर्ट सी को अलग कर रही है। आप एक चीज़ समझिए कि कौन सा पार्ट किसका है, आप इस वीडियो में देखिए, इस पिक्चर में देखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। सबसे पहले आप देखिए, ये आपको एक सेकंड के लिए, हाँ देखिए ये जो आपको रेड दिख रहा है, ठीक है, ये आपका क्या हुआ, ये हुआ आर्कटिक सर्कल। क्या हुआ, आर्कटिक सर्कल। तो इस आर्कटिक सर्कल के जो भी ऊपर ओशियंस आएंगे सब क्या आज हो जाएंगे, आर्कटिक ओशियंस होंगे। आप इधर देखिए, इसके इधर ये आपका पैसिफिक ओशियन हुआ और इधर क्या हुआ, अटलांटिक ओशियन। मीन्स इस नॉर्थ अमेरिका के ईस्ट में क्या हो गया, अटलांटिक ओशियन, इस नॉर्थ अमेरिका के वेस्ट में पैसिफिक ओशियन, इस नॉर्थ अमेरिका के साउथ में आर्कटिक ओशियन, और आप नीचे देखिएगा तो आपको पैसिफिक ओशियन ही देखने को मिलेगा। इस साइड आपको एक कैरिबियन सी देखने को मिलेगा जो हम लोग पढ़ेंगे। और यहाँ पे देखिए आप, आप इस पोर्शन में देखिएगा तो हम लोगों ने जो साउथ अमेरिका पढ़ा था वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। आपको फिर से दिखा रहा हूँ मैं, इस रीजन में देखिए आपको साउथ अमेरिका देखने को मिलेगा। और साउथ अमेरिका का कौन सा सिटी, आप यहाँ पे देखिए, एक सेकेंड मैं इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। आप इस जगह पे देखिए आपको देखने को मिलेगा कोलंबिया। हमने पढ़ा था ना कोलंबिया कैपिटल बोगोटा। चलिए इस कोलंबिया, और यहाँ देखिए आपको पनामा दिखेगा, ठीक है। और हमने एक चीज़ तो पढ़ा था पनामा इस्थमस के बारे में, अगर मैंने नहीं बताया था तो आप इस लेक्चर में देख लीजिए कि पनामा इस्थमस, इस्थमस मीन्स क्या होता है आप समझिए, इस्थमस एंड स्ट्रेट दो चीज़ होता है, ठीक है। इस्थमस होता है कि जो दो लैंड मास को कनेक्ट करती है और दो वाटर बॉडीज को अलग करती है, और स्ट्रेट जस्ट इसका ऑपोजिट है कि दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रही है और दो लैंड मास को अलग कर रही है, सेपरेट कर रही है। तो यहाँ पे आपको पनामा इस्थमस देखने को मिलेगा, जो कि इस देखिए इस साउथ अमेरिका का कोलंबिया पार्ट है एंड इस नॉर्थ अमेरिका का क्या है, ये पनामा है। इन दोनों को कनेक्ट कर रही है। और अगर अलग की बात करें तो आपको इधर कैरेबियन सी देखने को मिलेगा और नीचे आपको पैसिफिक ओशियन देखने को, तो इन दोनों को अलग कर रही है। तो हम लोगों ने तीन पॉइंट, तीन पॉइंट में पहला पॉइंट तो हमने पढ़ा यहाँ बेरिंग स्ट्रेट, इस पोजीशन पे हमने बेरिंग स्ट्रेट पढ़ लिया। सेकंड में हमने पढ़ा अभी पनामा, पनामा इस्थमस देखा, ठीक ना। और इस किसको किसको अलग कर रही है, तो आप एक तो कह सकते हैं कि South America and North America को कनेक्ट कर रही है और अलग किसको कर रही है, Caribbean Sea and Pacific Ocean को। चलिए इतना हम लोगों ने देख लिया। और आप ये भी कह सकते हैं कि इधर आपको वेनेजुएला सॉरी इधर आपको कोलंबिया देखने को मिलेगा और ऊपर आपको क्या देखने को मिलेगा, पनामा। तो इन दोनों को जोड़ रही है, कनेक्ट कर रही है। इतना तो हम लोगों ने देख लिया। और ओशियन भी हमने देखा कि Bering Sea and Beaufort Sea. और थोड़ा अगर आप थोड़ा सा अगर आप डीप जाने की कोशिश कीजिएगा तो आपको इस जगह पे बेरिंग सी देखने को मिलेगा और इस जगह पे आपको चुक्ची सी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आए तो आप लोग आराम से कर सकते हैं कि बेरिंग सी एंड चुक्ची सी को अलग जोड़ रहा है, और अगर ब्यूफोर्ट सी भी रहे तो उसमें कोई मीन्स घबराने का जरूरत नहीं है। अब आप एक जगह देखिए, यहाँ पे आपको ग्रीनलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है। ये आपका डेनमार्क का, ये है आपका क्या बोल सकते हैं, टेरिटरी है, ठीक है। हम लोग डेनमार्क को जब हम लोग यूरोप, जब हम लोग यूरोप पढ़ने पढ़ेंगे तो हम लोग डेनमार्क को पढ़ने वाले हैं। लेकिन अभी के लिए समझिए ये डेनमार्क जो है वो किसका है, यूरोप का टेरिटरी है। और इसके बीच और आपको यहाँ पे देखिए एक आइलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है, जो हम लोग अभी कनाडा में पढ़ेंगे। फिलहाल के लिए इस आइलैंड का लोग नाम याद रखिए, एल्समेयर आइलैंड। मैंने क्या बताया, एल्समेयर आइलैंड, ठीक है। तो इस एल्समेयर आइलैंड एंड इस ग्रीस ग्री क्या मैंने बताया, ग्रीनलैंड, सॉरी, ठीक है, क्या क्या बताया, एल्समेयर आइलैंड एंड ग्रीनलैंड, इन दोनों को एक स्ट्रेट अलग करती है, नाम है नेयर्स स्ट्रेट। क्या बताया, नेयर्स स्ट्रेट। आपको अगर स्पेलिंग देखना है तो मैं लिख रहा हूँ N A R E S, Nares Strait, ठीक है। इस पोजीशन पे आपको दिख रहा है, इस पोजीशन पे नेयर्स स्ट्रेट। ये किसको किसको अलग कर रही है, दो लैंडमार्क्स को अलग कर रही है। जब भी आपको स्ट्रेट मिले तो आपको सबसे पहला जो है तीन चीज़ तो आप पक्का आप लोग सबसे पहले कंफर्म कीजिए कि किसको किसको अलग कर रही है लैंडमार्क्स को, किस किस वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रही है, एंड थर्ड वन इसका कुछ अगर एंट्री है तो, समझ गए। एंड सेकंड क्वेश्चन मैंने क्या बताया, किस किस ओशियन को कनेक्ट कर रही है। तो पहला आप देखिए, ये आपको ऊपर क्या देखा, आर्कटिक ओशियन, और नीचे का जो पार्ट है वो आपका क्या है, बेफिन बे।
ठीक है, मैंने क्या बताया, बेफिन बे, तो इन दोनों को ये कनेक्ट कर रही है। चलिए आप लोग इतना समझ गए होंगे। तो इस यूरो, इस नो, सॉरी, इस नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, इस नॉर्थ अमेरिका को आप लोग अभी तक तो समझ गए होंगे कि इसके ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में क्या क्या है। पैसिफिक ओशियन है, अटलांटिक ओशियन है, आर्कटिक ओशियन है, इधर थोड़ा मोड़ा कैरेबियन सी के बारे में आप लोग जान चुके हैं, और बाकी मैं आपको कैरेबियन सी और कौन कौन सी है उसको डिटेल में मैं अगले लेक्चर में बताने वाला हूँ। लेकिन इतना तो आप लोग समझ गए होंगे। सेकंड चीज़ आपने समझ गया कि इस पोजीशन पे, सॉरी यहाँ दिखा रहा हूँ मैं, इस पोजीशन पे बेरिंग स्ट्रेट है, इस पोजीशन पे नेट्स स्ट्रेट है, ठीक है, इस पोजीशन पे बता रहा हूँ, इस पोजीशन पे नेट्स स्ट्रेट है, एंड इस पोजीशन पे आपको पनामा इस्तमस दिखेगा। यहाँ पे आपको साउथ अमेरिका देखने को मिलेगा, और वो भी साउथ अमेरिका में कोलंबिया और यहाँ पे पनामा। चलिए इतना हम लोगों ने अभी तक देख लिया। अब इसके हम लोग जो भी पॉलिटिकल एंट्रीज है, पॉलिटिकल एंट्रीज है मीन्स जो भी कैपिटल्स है, जो भी कंट्रीज है और उसके इंपॉर्टेंट सिटीज़ को हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं और यहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे। देखिए इस आपका नॉर्थ अमेरिका का, नॉर्थ अमेरिका का मेजर पोर्शन है वो तीन इसके कंट्री ही लेके रखते हैं। पहला आप लोग नाम सुने होंगे United State, means United State of America. Second one is Canada and third one is Mexico. यहाँ पे आपको अलास्का देखने को मिलेगा। अलास्का ये आपका जो मैं ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है इसी का ये टेरिटरी है। तो हम लोगों ने अभी तक तीन एंट्री पढ़ा, क्या क्या पढ़ा, Canada, United State of America and Mexico. समझ गए आप लोग इतना चीज़ क्या क्या हमने पढ़ा? मैं इस फिगर में फिर से दिखा रहा हूँ। First one is Canada, second one is United State of America and third one is Mexico. इन तीनों के सबसे पहले आ, एक काम करते हैं, कैपिटल्स को हम लोग देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो पहला जो है आप इसको देखिए, ये हुआ कनाडा। क्या हुआ? कनाडा। कैपिटल आप देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा ओटावा। क्या दिखा? Ottawa, O double T A W A, तो कैपिटल ओटावा हो गया। अब एक चीज़ और देखिए कि इस ओटावा के यदि आप थोड़ा साउथ में जाइएगा तो आपको टोरंटो दिखेगा। टोरंटो दिखा, ये टोरंटो सिटी है, ठीक है। ये जो है आपके यहाँ पे एक लेक है, इस जगह पे एक लेक है, नाम है लेक ऑन्टेरियो, लेक ऑन्टेरियो, ठीक है। इस लेक ऑन्टेरियो को हम लोग फिजिकल मैप में पढ़ने वाले हैं कि लेक ऑन्टेरियो कौन कौन से यहाँ पर लेक है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर आपको थोड़ा सा बताऊं तो लेक मिशिगन है, लेक ह्यूरॉन है, लेक इरी है, लेक आप ऑन्टेरियो है, इस तरह के बहुत सारे लेक्स है, ठीक है। इन सभी को हम लोग पढ़ेंगे एक एक करके, लेक सुपीरियर भी है। चलिए, लेकिन अभी के लिए आप ये चीज़ समझ लीजिए कि ये जो ऑन्टेरियो है ये आपका इस लेक ऑन्टेरियो के पास है, टोरंटो की बात मैं कर रहा हूँ। चलिए दो एंट्री हमने पढ़ लिया, ओटावा पढ़ लिया, टोरंटो पढ़ लिया। इस ओटावा के थोड़ा सा नॉर्थ में चल जाइए, आपको मॉन्ट्रियल सिटी दिखने को।
आपने हमेशा सुना होगा मॉन्ट्रियल कन्वेंशन, मॉन्ट्रियल ये सब चीज़, तो मॉन्ट्रियल सिटी आप लोग याद कर लीजिए। इसके ऊपर चल जाइए, आपको क्यूबेक सिटी देखने को मिलेगा। जो जो इंपॉर्टेंट सिटीज है मैं उसी को बता रहा हूँ। एक आप लोग यहाँ पे याद रखिए, क्या है, हेलीफैक्स, ठीक है, हेलीफैक्स सिटी। एक आप लोग इसके टोटली आप वेस्ट चले आइए तो आपको देखने को मिलेगा वैंकूवर। क्या देखने को मिलेगा? Vancouver city. चलिए, तो लगभग आप लोग बहुत सारे एंट्रीज को अभी तक देख चुके हैं। क्या क्या हमने पढ़ा एक बार मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। सबसे पहले हमने कैपिटल पढ़ा, क्या पढ़ा? ओटावा पढ़ा। सेकेंड वन हमने उसके साउथ में क्या पढ़ा, एक कैपि, एक क्या सिटी पढ़ा जिसका नाम है Toronto, Toronto near Lake Ontario. Third one हमने पढ़ा, मैं इधर लिख रहा हूँ, मॉन्ट्रियल पढ़ा। फिर हमने पढ़ा एक तो क्यूबेक सिटी पढ़ा एंड हैलीफैक्स पढ़ा। इस जगह पे देखिए आपको ये जो पोर्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको सेंट जॉन्स दिखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? Saint John's. और ये आइलैंड है, इस आइलैंड का नाम है, मैं कहाँ पे लिखूँ, देखिए न्यू न्यू फाउंडलैंड आइलैंड। क्या मैंने नाम बताया? New Newfoundland island. And कौन सा पोर्ट है? Saint John's port. इतना आप लोग समझ गए होंगे। चलिए, तो इतना ही एंट्रीज अभी आप लोग याद रखिए। इसके अलावा इसमें कुछ आपको आइलैंड्स याद रखने हैं। क्या रखना है याद? आइलैंड्स। मैंने सबसे पहला आइलैंड्स आपको बताया था एल्समेयर आइलैंड, ठीक है, जहाँ पे मैंने नेरेस स्टेट बताया था ना, इधर ग्रीनलैंड उधर एल्समेयर आइलैंड्स को अलग कर रही है नेरेस स्टेट, और इस Antarctic sorry Arctic ocean and इधर बेफिन बे को कनेक्ट करती है। पहला हमने पढ़ लिया। दूसरा आप पढ़िए क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड। क्या मैंने बताया? Queen Elizabeth island. Third one is Banks island, fourth one is Victoria island. क्या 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 हमने पढ़ा? चार आइलैंड, चार आइलैंड मैंने आप लोगों को बता दिया। पहला बताया एल्समेयर आइलैंड, दूसरा बताया क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड, तीसरा बताया बैंक्स आइलैंड, चौथा बताया विक्टोरिया आइलैंड। देखिए जो जो इंपॉर्टेंट आइलैंड है वही बता रहा हूँ, क्योंकि इन सभी का काम आएगा। काम किस तरह आएगा मैं आपको थोड़ा सा बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आपको बेफिन आइलैंड दिख रहा है, चलिए ठीक है, यहाँ पे आपको एक स्ट्रेट हम लोग कुछ देर में पढ़ेंगे, जब हम लोग क्या में हम लोग पढ़ेंगे सी को पढ़ेंगे, ठीक है, सीज को पढ़ेंगे, स्ट्रेट्स को पढ़ेंगे। तो ये क्या कर रही है आप अगर समझने की कोशिश कीजिएगा तो देखिए ये मैंने एल्समेयर आइलैंड पढ़ाया, तो इससे आपको एक क्वेश्चन आराम से आप कर सकते हैं कि ये नेरेस स्टेट ग्रीनलैंड और इसको अलग कर रही है, कर रही है ना। इसी तरह मैं जब यहाँ पे आपको डेविस स्ट्रेट पढ़ाऊंगा तो आप ये भी कह सकते हैं कि डेविस स्ट्रेट इस बेफिन आइलैंड एंड ग्रीनलैंड को अलग कर रही है। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगे। एक आपको पेनिनसुला है, आपको ये चीज़ दिख रहा है, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये पोर्शन, ये पोर्शन, इस पोर्शन को कहा जाता है उनगवा पेनिनसुला। देखिए ये सब कनाडा का है, इसीलिए मैं आपको इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ। क्या मैंने बताया? उनगावा।
उनगावा पेनिनसुला, ठीक है। ये उनगावा पेनिनसुला क्या करेगी, यहाँ पे आपको एक स्टेट मिलेगा हडसन स्टेट। स्टेट में आप लोग बिल्कुल मत घबराइए, आप लोग सी में भी मत टेंशन लीजिए, इसका एक अलग सा लेक्चर है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए आप लोग सिर्फ नाम को याद रखने की कोशिश कीजिए। जो जो मैं आइलैंड्स बता रहा हूँ, मैंने क्या क्या आइलैंड्स बताया, मैंने पहला आइलैंड आप लोग को बताया एल्समेयर आइलैंड, दूसरा बताया क्वीन एलिजाबेथ, तीसरा बताया बैंक्स, चौथा बताया विक्टोरिया, पांचवा मैंने बताया बेफिन बे, और इसके जस्ट ऊपर में आपको एक आइलैंड देखने को मिलेगा, नाम है डेवॉन आइलैंड। क्या नाम है? डेवॉन आइलैंड। मैं यहाँ लिख रहा हूँ D A V O N, Devon island. तो सिक्स आइलैंड्स हमने पढ़ लिया टोटल अभी तक। और इसके अलावा एक तो हमने पढ़ा उनगावा पेनिनसुला, ठीक है, एक हमने पढ़ा उनगावा पेनिनसुला। हमने कुछ स्टेट्स भी पढ़े, एक बेरिंग स्टेट पढ़ा, एक नरिस स्टेट पढ़ा, यहाँ पे एक स्टेट पढ़ा जिसका नाम है डेविस स्टेट, यहाँ पे पढ़ा हडसन स्टेट, ठीक है। नहीं याद हो रहा है कोई बात नहीं, हम लोग फिर से इसको देखेंगे स्टेट में, जब हम लोग सी को पढ़ाएंगे एक एक करके, जब हम जब हम लोग सी को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेकिन आप लोग सिटी अभी के लिए याद कर लीजिए, वैंकूवर सिटी मैंने बताया, ओटावा बताया कैपिटल, मॉन्ट्रियल बताया, क्यूबेक बताया और टोरंटो बताया। चलिए, और है, इधर क्या बताया, हेलीफैक्स बताया, या सेंट जॉन्स याद कर लीजिए, एक आइलैंड बताया न्यू फाउंडलैंड आइलैंड। चलिए, इतना आप लोग अभी तक कर लिए होंगे। तो हम लोगों ने लगभग लगभग इस कनाडा के बहुत सारे एंट्रीज को हमने पढ़ लिया है। अब हम लोग यूएसए में आते हैं, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में, और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को हम लोग पढ़ने की कोशिश करते हैं, उसके जितने भी एंट्रीज हैं। आप लोग देखिए, ये कनाडा है, मैंने आपको बताया ओटावा, टोरंटो, ठीक है, क्यूबेक सिटी, सब चीज़ें मैंने आपको बता दिया, सेंट जॉन्स बता दिया, न्यू फाउंडलैंड आइलैंड बता दिया। एक आप लोग इसको भी पढ़ लीजिए, कैलगरी, ठीक है, प्लेस है कैलगरी। चलिए, इसके अलावा कोई इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। आइलैंड्स तो आप लोगों को मैंने बता दिया, Ellesmere, Queen Elizabeth, Banks, Victoria, Baffin, यहाँ पे डेवोन आइलैंड। यहाँ पे देखिए डेविस स्टेट है मैंने बताया, यहाँ पे नरिस स्टेट है बताया, यहाँ पे हडसन स्टेट है बताया, ठीक है। इधर बीफोर्ट सी तो बताया था आपको, उस साइड क्या बताया था मैंने आपको, बेरिंग स्टेट बताया था। चलिए अब हम लोग आते हैं यूएसए में। ये हुआ यूएसए एंड सेकंड पोर्शन आप देखिए, ये अलास्का का रीजन है यूएसए। ये दो पोर्शन यूएसए का आता है। यूएसए का कैपिटल आप लोगों को पता होगा क्या है, USA, United State of America, Washington DC, DC. चलिए इतना तो आपको पता होगा। अब हम लोग इसके आ, क्या बोलते हैं उसको, पॉलिटिकल मैप्स में आते हैं। एंड इसके पॉलिटिकल मैप में हम लोग जो चीज़ देखेंगे तो हम लोग थोड़ा सा देख रहे हैं। ये हुआ यूएसए का पॉलिटिकल मैप। कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं उसको आप लोग सबसे पहले याद रखिए। शिकागो पूछा जाए तो किसका है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का है। डेट्रॉइट डिट्रॉइट लेक ईडी के पास है, ठीक है, Lake Ontario, Lake Huron, Lake Michigan, Lake Superior, Lake, चलिए लेक सुपीरियर तक याद रखिए, उधर ऊपर छोड़ दीजिए, ठीक है। तो इस सबको भी हम लोग फिजिकल में पढ़ेंगे, लेकिन सिटी जो है आपका डेट्रॉइट, उसको याद रख लीजिए। पिट्सबर्ग बहुत इंपॉर्टेंट सिटी है, पिट्सबर्ग, उसको याद रख सकते हैं। न्यूयॉर्क आपको पता है इस रीजन पे है। यहाँ लॉस ब्लेस वेगास है, सैन फ्रांसिस्को एक पोर्ट है, सेंट जॉन्स पोर्ट है, लॉस एंजल्स पोर्ट है, सैन डिएगो पोर्ट है। तो चार पोर्ट हमने पढ़ा, क्या क्या पढ़ा इसका आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिए। क्या मैंने बताया, San Francisco, San Jose, Los Angeles and San Diego. देखिए सैन डिएगो पोर्ट बहुत important port United State United State of America का है। क्यों है आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। एक मैं इमेज निकाल रहा हूँ, आप निकाल रहा हूँ। देखिए हमने इस रीजन पे क्या पढ़ा, एक पोर्ट पढ़ा जिसको हमने क्या कहा, आप लोग यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, ठीक है, क्या पढ़ा सबसे लास्ट देखिए सैन डिएगो। अब इसका यूटिलिटी इस रीजन के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों है आप लोग समझिए, ठीक है। तो एक चीज़ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, यदि आपको इस पैसिफिक ओशियन से यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के रीजन से, उससे आपको अगर इधर जाना है, इस कैरेबियन सी में जाना है थ्रू वाटर बॉडी, तो आप किस तरह से जा सकते हैं। आप समझिए कि अगर मैं एक रीजन लूँ, ठीक है, तो आप इधर से जाके इस पनामा से होते हुए आप यहाँ पे पनामा कैनाल बना हुआ है इस रीजन पे, ठीक है, पनामा कैनाल से होते हुए आप डायरेक्ट कैरेबियन सी में जा सकते हो, ठीक है। इसीलिए ये पोर्ट का इंपॉर्टेंस इसके लिए बहुत ज़्यादा है, क्योंकि सबसे शॉर्टेस्ट जो पोर्ट है आपको अटलांटिक ओशियन में जाने के लिए वो इसका ये है। अगर आप मेनलैंड की बात करें तो ये आप इसका मेनलैंड रीजन है, और ऊपर आर्कटिक सर्कल आर्कटिक है, वो तो अलग चीज़ हो गया, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ को समझ गए होंगे। अब हम लोग तो लगभग चीज़ें हमने देख लिया, इसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट सैन फ्रांसिस्को को देख लिया, लॉस एंजल्स, सैन, इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने देख लिया, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को। अब हम लोग थर्ड वन आते हैं, ये अलास्का आपको दिख रहा है, खैर इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं और वो क्या आएंगे, वो हम लोग आएंगे मैक्सिको पे, ठीक है। किस पे आने वाले हैं हम लोग, मैक्सिको पे। और मैक्सिको का आप लोग कैपिटल याद कीजिए, बहुत ही आसान कैपिटल है, नाम है मैक्सिको सिटी। क्या मैंने बताया मैक्सिको का, मैक्सिको सिटी। इसके अलावा कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है, आपको यहाँ देख सकते हैं मैक्सिको सिटी आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब आप लोग इसके थोड़ा साउथ में चल जाइए तो आपको ये सेंट्रल अमेरिका के बहुत सारे रीजन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये आपका क्या हुआ, मैक्सिको हुआ। अगर आप नहीं समझ पा रहे कि ये कौन सा रीजन है तो मैं आप लोगों को इस मैप पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। हम लोग अब इस रीजन पे चला है, समझ रहे हैं, ये रीजन आप देखिए, हम लोग इस रीजन पे अभी बात कर रहे हैं और इस रीजन के जितने भी कंट्रीज़ है, स्मॉल कंट्रीज़ है, क्योंकि हमने तो देखा कि Canada, United State of America and Mexico he maximum places इसके लेके रखे हुए हैं। लेकिन ये जो छोटे छोटे कंट्रीज़ है उनके थोड़े कैपिटल्स को हम लोग देख लेंगे, क्योंकि इनका कैपिटल ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। सबसे पहले आप लोग याद रखिए बेलाइज, क्या मैंने बताया? बेलाइज। कैपिटल है बेलमफोस। आप लोगों को दिखा रहा हूँ क्या कैपिटल है इसका, इस बेलाइज का बेलमफोस। इसी रीजन को हमने पढ़ा है। सेकेंड वन आप लोग आइए, ये है ग्वाटेमाला, कैपिटल ग्वाटेमाला सिटी, आसान है ग्वाटेमाला सिटी, ठीक है, कोई इसमें हार्ड नहीं है। थर्ड वन आइए एल सल्वाडोर, कैपिटल है सैन सल्वाडोर। यहाँ पे आप लोग देखिए ये ग्वाटेमाला, कैपिटल ग्वाटेमाला सिटी, यहाँ पे देखिए आप लोग, ठीक है। एक तो सैन सल्वाडोर मैंने बताया, इसमें कुछ याद कर, देखिए एक इंपॉर्टेंट आपको यही है जो बेलाइज याद करना होगा, कैपिटल बेलमेफोन, क्योंकि ग्वाटेमाला का ग्वाटेमाला सिटी हो जाता है। अब इस एल सल्वाडोर को देखिए सैन सल्वाडोर हो जाएगा। ये एक आपको होंडुरस याद रखना पड़ेगा, क्या रख याद रखना पड़ेगा? होंडुरस। कैपिटल है टेगुसिगाल्पा, क्या मैंने बताया? टेगुसिगाल्पा, टेगुसिगाल, ठीक है। यही दो चीज़ आपको जनरली याद रखना है इसमें, क्योंकि उसके बाद अगर हम लोग देखने की कोशिश करेंगे तो आपको दिखेगा ये क्या दिखेगा, निकारगुआ, ठीक है। क्या मैंने बताया? निकारगुआ। कैपिटल बहुत ही आसान है, मानगुआ, गुआ गुआ आपको दिख जाएगा तो ये भी आपको याद हो जाएगा। उसके आप लोग बात देखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। हमने निकारगुआ को भी देख लिया, होंडुरस को देख लिया, ठीक है। अब ये आपको कोस्टारिका देखने को मिलेगा, क्या देखने को मिलेगा? कोस्टारिका। कैपिटल है सेंट जॉन्स, सेंट जॉस, ठीक है। कैपिटल क्या बताया मैंने? सेंट जॉस। उसके बाद आपको इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको बताया था, पनामा देखने को मिलेगा। अब देखिए ये कोलंबिया का रीजन है, ये पनामा है, ठीक है। यहाँ पे डेरियन गैप है, बाकी डेरियन नेशनल पार्क के कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है। आपको यहाँ पे गल्फ ऑफ पनामा देखने को मिलेगा, हम लोग पढ़ने वाले हैं इसको बाद में, लेकिन अभी के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है ये पनामा का पनामा सिटी, आसान कैपिटल है, कोई हार्ड नहीं। देखिए यहाँ पे आपको पनामा कैनाल देखने को मिलेगा, ठीक है। जो मैंने आपको अभी बताया था कि पोर्ट्स, जो आपके यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के कुछ पोर्ट्स बताए थे, वो वे जितने भी पोर्ट्स हैं वो आप समझिए इस साइड में, ठीक है, इधर से आप उनका जो है ये पनामा कैनाल होते हुए ये कैरेबियन सी और अटलांटिक ओशियन में जाते हैं, इसलिए इसका इंपॉर्टेंस है इसके लिए। बाकी तो आप लोग इधर के जितने सबको देख लिए होंगे। एक बार मैं दिखा रहा हूँ आपको सारे इसके कंट्रीज़ को। एक तो बेलाइज देखा, ग्वाटेमाला देखा, एल सल्वाडोर देखा, ठीक है, बेलीज का बेलमाफोन देखा, ग्वाटेमाला का ग्वाटेमाला सिटी, एल सल्वाडोर का सैन सल्वाडोर, ठीक है, होंडुरस का तेगुसिगाल्पा, निकारागुआ का मानगुआ, कोस्टारिका का सैन जोस एंड पनामा का पनामा सिटी। चलिए अब हम लोग इसके आप इस रीजन में देखिए ऊपर चलाएंगे कैरेबियन सी में, तो कैरेबियन सी में आपको कैरेबियन आइलैंड्स देखने को, क्या देखने को मिलेंगे? कैरेबियन आइलैंड्स, और उन सभी को हम लोग अब पढ़ने वाले हैं। आपको यहाँ दिख रहा है, ये देखिए आपको साउथ अमेरिका का रीजन दिखा, कोलंबिया का रीजन दिखा, इधर आपको Central America, Belize, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama, Panama city. इसके इधर जाइएगा आप, ठीक है, तो आपको देखने को मिलेगा कैरेबियन आइलैंड्स। और कैरेबियन आइलैंड्स में जो जो इंपॉर्टेंट्स है बस उसी को पढ़ने की कोशिश कीजिए, बाकी आपको बहुत सारे आइलैंड्स इधर देखने को देखिए इस रीजन्स में, फिर उतना आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। आप पढ़ सकते हैं अगर आपको इंटरेस्ट है तो, अदरवाइज आप इस क्यूबा को पढ़ लीजिए, आप इस बहामास को पढ़ लीजिए, यहाँ आपको बरमूदा देखने को मिलेगा उसको पढ़ लीजिए, ठीक है, आपको डेमो।
क्या है, डोमिनियन रिपब्लिक देखने को मिला है, उसको पढ़ लीजिए। इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं, उसको हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले आप लोग क्यूबा में चलाइए। क्यूबा कैपिटल है हवाना, ठीक है, कोई इंपॉर्टेंट इसके अलावा नहीं है। क्यूबा है, कैपिटल है हवाना। इसको हम लोग पढ़ेंगे जब स्टेट ऑफ फ्लोरिडा पढ़ेंगे तब हम इस क्यूबा का यूज़ को समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन अभी के लिए आप लोग क्यूबा कैपिटल हवाना। सेकंड आप लोग आइए जमाइका, उसेन बोल्ट, आपने नाम सुना होगा। जब भी आपको जमाइका नाम याद आएगा तो आपको उसेन बोल्ट का नाम जरूर याद आएगा, ठीक है। तो इस जमाइका कैपिटल पढ़ लीजिए आप लोग किंगस्टन, क्या मैंने बताया, किंगस्टन। चलिए इतना हम लोगों ने पढ़ लिया है। थर्ड वन हैती, क्या बताया, हैती, ठीक है, ये आप लोग याद कर लीजिए। कैपिटल है पोर्ट और प्रिंस, इसको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको छोड़ भी सकते हैं। तो लगभग हम लोगों ने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को देख लिया है। क्या क्या हमने देखा, क्यूबा देखा, एक तो बहमास है जो मैं नहीं इसमें लाया हूँ। बहमास का कैपिटल लोग याद रखिए, कैपिटल है नसाउ। बहमास का कैपिटल क्या है, नसाउ। जमैका का किंग, किंगस्टन बताया। उसके ऊपर देखिएगा आपको, एक सेकंड में इमेज एक निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, तब तक के लिए आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, ठीक है। हाँ, कौन सा इमेज मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, हाँ यहाँ पे, ठीक है। इसमें देखिए आपको, यहाँ पे आपको दिखेगा बहमास, कैपिटल है नसाउ। ऊपर में आपको दिखेगा बरमुदा, ये टेरिटरी है यूनाइटेड किंगडम की। यूनाइटेड किंगडम कहाँ पढ़ेंगे हम लोग इसको, यूरोप में पढ़ने वाले हैं। बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे यूनाइटेड किंगडम को कि क्या क्या पोर्शंस मिला के यूनाइटेड किंगडम बनती है, और ब्रिटेन में क्या डिफरेंस है, यूनाइटेड किंगडम में क्या डिफरेंस है, इन सभी चीज़ों को हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए, लेकिन अभी के लिए बरमूदा कैपिटल है हैमिल्टन, क्या मैंने बताया, हैमिल्टन। और इसके ऊपर आप जाइएगा, एक, एक आपको, एक आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट आइलैंड्स मिलेगा। मैं आपको नाम बताना चाहता हूँ, नाम है प्यूरेटो रिको, ठीक है, प्यूर्टो रिको आप पढ़ सकते हैं, सेंट जुआन है, ठीक है। और यहीं पे आपको एक बरमूदा ट्रायंगल देखने को मिलेगा, आप लोग सर्च कर सकते हैं बरमूदा ट्रायंगल। हमारे स्कोप्स के लिए अभी ये नहीं है क्योंकि हम लोग अभी इसको डिस्कस कर रहे हैं, मैपिंग्स को डिस्कस। चलिए इतना आप लोग समझ गए होंगे। तो लगभग हम लोगों ने इसके जितने भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं उसके कैपिटल्स है उनको हम लोगों ने देख लिया है। अगर आपको एक ब्लैंक मैप निकाल दिया जाए, ब्लैंक मैप निकाल दिया जाए, तो आप इस समय आराम से इस पूरे यूएसए को आप बता सकते हैं, हाँ इस यूएसए का कैपिटल ये है, इस यूएसए को हम लोग अलग करना चाहते हैं तो इस तरह से अलग कर सकते हैं। हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, within two minute, only two minute हम लोग इसको पूरा कंक्लूड करने वाले हैं। आप लोग बहुत ध्यान से सुनिए, ठीक है। इधर हम लोगों ने रसिया पढ़ा, इधर हम लोगों ने अलास्का पढ़ा, यहाँ पे हमने बेफिंग बेरिंग स्टेट पढ़ा, इधर हमने चुक क्या पढ़ा, ये चुकची सी, इधर हमने बेरिंग सी, यहाँ ब्यूफोर्ट सी, इसको जो अलग जोड़ रही है, इसको अलग कर रही है, ठीक है। इधर हमने कनाडा पढ़ा, ठीक है। इसके यहाँ पे बहुत सारे सिटीज़ पढ़ लिया हमने, यहाँ पे नरेश स्टेट पढ़ा, यहाँ पे एल्समेयर आइलैंड पढ़ा, पढ़ा ना। फिर अगर हम लोग थोड़ा इधर आ जाएंगे तो यहाँ पे एक आइलैंड पढ़ा क्वीन एलिजाबेथ, उसके नीचे बैंक्स आइलैंड, उसके नीचे विक्टोरिया आइलैंड, इधर बेफिन आइलैंड, ऊपर डेवोन आइलैंड, यहाँ पे डेविस स्ट्रेट, यहाँ पे फु-, यहाँ पे एक स्टेट पढ़ा, नाम था हडसन स्ट्रेट। यहाँ पे यू-, क्या पढ़ा हमने, एक, अ, पेनिनसुला पढ़ा, ठीक है। यहाँ पे इस रीजन पे एक पेनिनसुला पढ़ा हमने। इसके अलावा हमने वो कहाँ पढ़ा हमने फिर, ये देखिए ये पेनिनसुला है जो हमने यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का बहुत इंपॉर्टेंट पेनिनसुला है। पेनिनसुला है का नाम है, अ, क्या नाम था, Florida, Florida peninsula, Florida peninsula, ठीक है। आप लोग समझे इस चीज़ को। यहाँ पे हमने क्या पढ़ा था, एक तो देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पेनिनसुला है, ये है हमने युकाटन पेनिनसुला पढ़ा, United State of America and Mexico के। सबसे पहले मैक्सिको के दो आप लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, इसको पढ़ लीजिए, पेनिनसुला को आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। एक आपको जो ये रीजन दिख रहा होगा, ठीक है, इसका नाम है बाजा पेनिनसुला, बाजा पेनिनसुला, ठीक है। एंड सेकेंड वन is आप लोग एक पढ़ लीजिए जिसका नाम है उनगाबा पेनिनसुला, ये आपका उनगाबा पेनिनसुला। आप लोग इस दो चीज़ को आप लोग पढ़ लीजिए। बाकी आप लोगों ने इसके इधर पे ग्वाटेमाला सिटी, बेलाइज का बेलमोफोन, एल सल्वाडोर का सैन सल्वाडोर, होंडुरास का, अ, क्या था तेगुसिगाल्पा, निकारागुआ का मानगुआ, कोस्टारिका का सेंट जोस, पनामा का पनामा सिटी, इधर हमने सब चीज़ पढ़ा, बहामास का नसाउ, इस, इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने देख लिया। Pacific Ocean, Arctic Ocean, Atlantic Ocean, Caribbean Ocean, सब चीज़ों को देख लिया। अब अगले लेक्चर में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको मैंने आपको इतना सी बताया ना, इसके अलावा और भी बहुत सारे सी है, बहुत सारे स्ट्रेट्स है, बे है, गल्फ है, उन सभी चीज़ों को हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।